Hello friends, welcome in my YouTube channel. दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आप India Post Office यानी भारतीय डाक सेवा द्वारा किसी भी प्रकार का कोई पार्सल कहीं पर भेजना चाहते हैं, चाहे पार्सल Domestic हो, International हो या Miscellaneous हो, किसी भी प्रकार का कोई भी पार्सल हो, तो उस पार्सल को भेजने के लिए आपको कितने रुपए चार्ज के देने पड़ेंगे, वो हम आज इस वीडियो में बात करेंगे कि किस तरह से आप खुद ही पता लगा सकते हो कि कहीं पर आपको पार्सल भेजना है तो उस पार्सल को जो चार्ज है वो कितने रुपए आपको देने पड़ेंगे। तो यह सब जानने के लिए बने रहिए आपके अपने यूट्यूब चैनल Tech Yadav के साथ। वह सीखते हैं आज का यह प्रोसेस। दोस्तों, इसके लिए आपको सबसे पहले आप कोई भी ब्राउज़र यूज करते हो, चाहे गूगल करते हो या क्रोम, उसको आपको ओपन कर लेना है। वह ओपन करने के बाद उसके सर्च बॉक्स में आपको टाइप कर देना है इंडिया पोस्ट लगेज। ये आपको टाइप करके सर्च कर लेना है इंडिया पोस्ट लगेज। जैसे ही आप ये टाइप करके सर्च करोगे, सर्च करते ही इस तरह का जो है इसकी न्यू पेज टैब खुल के आपके सामने शो हो जाएगा। अभी जो इसमें जो सेकंड नंबर के ऊपर जो एक वेबसाइट शो हो रही है कैलकुलेट पोस्टेज इंडिया पोस्ट, इसके ऊपर हमारे को क्लिक करना है। जैसे ही हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे, क्लिक करते ही आपके सामने एक इस तरह का पेज खुल के शो हो जाएगा। अभी आप इस पेज में देख भी सकते हो कि पोस्टेज जहां पर मैंने चिन्ह लगाया था वहां पर एक ऑप्शन है कैलकुलेट पोस्टेज। इस कॉल कैलकुलेट पोस्टेज के ऑप्शन के द्वारा ही हम जो है पार्सल का चार्ज आसानी से पता कर सकते हो। तो अभी इसमें सबसे जो पहला ऑप्शन है वो है type of service. Type of service में आप देख सकते हो कि इसमें तीन ऑप्शन दिए हुए हैं, Domestic, International और Miscellaneous. आपको पार्सल जहां भी भेजना है वहां आपको क्लिक कर देना है। तो मैं Domestic के ऊपर क्लिक कर देता हूं। अभी जो नेक्स्ट है वो है सेंड फ्रॉम और सेंड टू, यानी आपको जो पार्सल है वो कहाँ से कहाँ भेजना है। तो इसमें आपको pin code, city oblique district और स्टेट, ये आपको तीनों चीज़ें फिलअप कर देनी है। आपको पार्सल कहाँ से कहाँ भेजना है तो ये चीज़ें इसमें पिन कोड नंबर आपको डाल देना है। सेंड फ्रॉम में भी और सेंड टू में भी आपको पिन कोड नंबर, डिस्ट्रिक्ट और स्टेट जो है फिलअप कर देना है। तो पिन कोड में जाके आपको जो पिन कोड का ऑप्शन है उसमें जाके आप जैसे ही पिन कोड नंबर जहाँ भी आपको भेजना है, जहाँ से वो पिन कोड नंबर आप जैसे ही सर्च मारोगे, सर्च मारते ही वो ऑटोमेटिक शो कर देगा कि ये पिन कोड नंबर कहाँ है। जैसे मैंने सेंड फ्रॉम में जो पिन कोड नंबर लगाया है three nine five double zero three. तो जैसे ही मैंने ये पिन कोड मारा है तो ये सूरत गुजरात का है, यानी मेरे को जो पार्सल है वो सूरत गुजरात से मेरे को कहीं पर भेजना है। अभी जहाँ पर भेजना है वो भी हम पिन कोड नंबर इसमें पिन, पिन कोड वाले ऑप्शन में टाइप कर देंगे। तो जैसे मैंने टाइप कर दिया है three zero five double zero one, ये मैंने जैसे ही पिन कोड नंबर लगाया है तो ये पिन कोड नंबर जो है अजमेर राजस्थान का है, यानी मेरे को जो पार्सल है वो पार्सल सूरत से अजमेर भेजना है। तो ये चीज़ कंफर्म हो गई कि इसमें आपको जहाँ से जहाँ पार्सल भेजना है उन दोनों के आपको पिन कोड नंबर लगा देना है। अभी एक नीचे ऑप्शन है आर्टिकल डिटेल्स और इसमें है सेलेक्ट इन आइटम, यानी आपका जो पार्सल है वो पार्सल आपको इसमें से सेलेक्ट करना है कि पार्सल आपका किस तरह से है। तो जिस भी तरह का आपका पार्सल का बॉक्स हो, चाहे पार्सल के अंदर आपका कोई डॉक्यूमेंट हो, बुक हो, या कोई रजिस्ट्री हो, या कोई इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट हो, जिससे भी रिलेटेड आपका पार्सल का जो बॉक्स है उसमें जो डिब्बे में आपने बंद करके भेजना चाह रहे हो, तो जिससे भी रिलेटेड हो यहाँ पर वो सेलेक्ट कर ले, चाहे लेटर हो, चाहे पार्सल हो, चाहे बुक पैकेट हो, जो भी हो आपका जिस भी प्रकार का पार्सल हो, तो वो आपको इसमें सेलेक्ट वाले ऑप्शन में सेलेक्ट कर लेना है जो आपका पार्सल है। तो मैंने सेलेक्ट कर लिया है, लेटर मैंने जो है सेलेक्ट कर लिया है। अभी पेज को और ऊपर की तरफ स्क्रॉल करोगे तो नीचे कुछ ऑप्शन आपको और शो होंगे, वो ऑप्शन भी हमारे को फिलअप करना है। तो अभी जैसे ऑप्शन शो हो गए हैं, weight in gram, length in centimetre, width in centimetre, तो ये चीज़ें भी आपको फिलअप कर देनी है कि आपका जो पार्सल है, पार्सल का आपका वेट कितना है, पार्सल की जो लेंथ है वो आपको सेंटीमीटर में डालनी है, तो आपके पार्सल की कितनी लेंथ है। इसके बाद में विड्थ यानी आपके पार्सल की जो है चौड़ाई कितनी है, और जो नेक्स्ट ऑप्शन है हाइट, आपके जो पार्सल की है वो हाइट कितनी है। ये सब चीज़ें हमारे को इसमें फिलअप कर देनी है। और जैसे ही हम फिलअप करके और नीचे एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इसके ऊपर हमारे को क्लिक कर देना है, गेट अवेलेबल सर्विस, इसके ऊपर हमारे को क्लिक कर देना है। तो मैं गेट अवेलेबल सर्विस पर क्लिक कर दिया। जैसे ही मैं इस पर क्लिक करूँगा नेक्स्ट पेज ओपन हो जाएगा। तो जैसे ही मैंने गेट अवेलेबल सर्विस के ऑप्शन पर क्लिक किया, क्लिक करते ही मेरे सामने फिर दो ऑप्शन आ गए अवेलेबल सर्विस करके। तो इसमें जो फर्स्ट है वो लेटर और दूसरा है स्पीड पोस्ट, यानी आप जो है किस तरह से आपके जो है भेजना चाहते हो आप पार्सल को, तो वो आपको इन दोनों ऑप्शनों में से सेलेक्ट करना है। तो मैंने जो है इसमें से मैं जो भी मेरे को अच्छा लगेगा वो ऑप्शन मैं सेलेक्ट कर लूँगा। और इसमें आगे डिलीवरी डेट भी, तो मैंने इसमें स्पीड पोस्ट के ऑप्शन को सेलेक्ट कर लिया है।
जैसे ही आप स्पीड पोस्ट के ऑप्शन को सेलेक्ट करोगे फिर एक एडिशनल सर्विस करके ऑप्शन आएगा, इसमें इंश्योरेंस और प्रूफ ऑफ डिलीवरी, यानी आप जो पार्सल भेजना चाहते हो उसकी इंश्योरेंस करवाना चाहते हो तो इंश्योरेंस पर या प्रूफ ऑफ डिलीवरी, तो मैं इसमें प्रूफ ऑफ डिलीवरी वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर लूँगा। जैसे ही मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूँ तो नेक्स्ट में जो मेरे को एक कैप्चा दिखाई दे देगा, वो कैप्चा वाले बॉक्स में मेरे को इंटर कर देना है और नीचे जो गेट प्राइस का ऑप्शन है वहाँ पर मेरे को क्लिक कर देना है। जैसे ही मैं गेट प्राइस के ऑप्शन पर क्लिक करूँगा फिर एक कैप्चा आएगा, वो कैप्चा मेरे को कैप्चा वाले बॉक्स में फिलअप कर देना है और फिर मेरे को जो गेट प्राइस का ऑप्शन है वो मेरे को एंटर कर देना है, उसके ऊपर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही मैं गेट प्राइस के ऑप्शन पर क्लिक करूँगा, क्लिक करते ही आप देख सकते हो कि जो सूरत से अजमेर जो पार्सल मेरे को भेजना है उसका आप देख सकते हो कि टोटल एक सौ अट्ठारह रुपये का खर्चा आएगा। इसमें आप देख भी सकते हो कि पोस्टेज अमाउंट नब्बे रुपये, प्रूफ ऑफ डिलीवरी चार्ज दस रुपये और गुड्स एंड सर्विस टैक्स अट्ठारह रुपये और टोटल अमाउंट एक सौ अट्ठारह रुपये। तो दोस्तों इस तरह से आप बड़ी ही आसानी से आपको चाहे कहीं भी पार्सल भेजना हो तो उस पार्सल का आप पहले से ही आसानी से पता कर सकते हो कि मेरे को ये पार्सल वहाँ तक भेजने में कितने रुपए का खर्चा आएगा। तो दोस्तों ये था मेरा आज का वीडियो। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों तक शेयर करें, लाइक करें व प्लीज़ मेरे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thank you for watching my video again. Thank you to all.